हेलो इंजिनियर्स प्रभाद सुलूशन में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्त प्रभाद और हम हाजी रहे इस वीडियो में एक नए कोस्टेंस के साथ तो आएए देखते हैं कोस्टेंस क्या कहता है तो कोस्टेंस बोलता है find the area of steel required मतलब आपको AST निकालना है जितना area आपको steel लगेगा for a T beam आपको T beam के लिए निकालना है given the following data इस data का यूच करके BF आपको 1250 mm दिया है DF आपको 100 mm दिया है BW आपका 250 mm दिया है D equal to 550 mm दिया है factor moment आपको 400 kNm दिया है concrete का grade आपको दिया है M15 and steel grade आपको F415 दिया हुआ है use करना है आपको limit state method तो यह आपके questions दिये हुए है अब हम इसको क्या करेंगे इस questions के base पर given data हम लिख लेते हैं तो given data width of range यानि BF equal to 1250 mm thickness of range यानि DF equal to 100 mm, thickness of wave equal to BW equal to 250 mm, effective depth यानि small d equal to 550 mm factor moment आपका 400 kNm, use grade of concrete M15 इसलिए हम लिख सकते हैं FC के equal to 15 यानि 15 Nm2 होगा, grade of steel आपका FE 415 है इसलिए आपका FY आपका 415 Nm2 होगा, तो इन data के base पर हम इस questions को solve करते हैं और हम find करते है area of steel तो देखिए AST आपको निकालना है, AST आपका होता है ASW plus ASF, मतलब area of steel wave का plus area of steel flange का, तो यह देखिए यह जो आपका लिखा हुआ area of steel flange पे, flange के portion पे जो आपका steel required है, जो हम यहाँ पे provide करेंगे, वही आपका यहाँ पे है, ठीक है अब यहाँ PA है wave, इसको बोलते है ASW, यानि area of steel in wave में, यह diagram आपको exam में नहीं बनाना है, बस मैं आपको समझाने के point of view से आपको यह बना रहा हुआ है, ठीक है तो यह ST हम कैसे निकालेंगे, पहले ASW निकालेंगे, फिर ASF निकालेंगे, उसके बाद दोनों को add करेंगे, तो वहाँ से हमको मिल जाएगा required area, मतलब ASD की value TB में एक relation होता है, point seven fy into ASF equal to आपका point four five into fck into df into bf minus bw तो यहां से हम क्या करेंगे, ASF की value calculate करेंगे, तो ASF को यहीं पे रखते हैं, बाकी सारी value को उधर equal to के इधर ले आते हैं तो point four five fck into df into bf minus bw upon में यहां पे into कर रहा है, यहां के क्या करेंगे, divide point eight seven into fy इसकी value हम क्या करते हैं, put कर देते हैं, point four five into fck की value 15 into df की value 100 question में given है into bf की value आपका 1250 minus bw की value आपका 250, सारी चीजे question में given है, हमने लिखा है उपर में point eight seven into fy की value 415, जब हम इसको solve करते हैं, तो asf की जो value होती है one eight six nine point five five mm square में आ जाती है, तो हम लिखते हैं to find asw, ठीक है, तो आइए देखते हैं, यहां पे हम जानते है mu flinch, ठीक, equal to आपका हता point four five into f c k into df into bf minus bw into आपका d minus df by two, यहां पे हम moment flinch का निकाल रहे हैं, ठीक, compression side से, तो point four five into f c k की value आपका 15 into df की value 100 into bf की value 1250 minus bw की value 250 into d की value आपकी होगी 550 minus df की value 100 by two, जब हम इसको solve करते हैं, तो 3375 000 फिर 00 newton mm में आ जाता है, मतलब आपका 337.5 kNm में, यहां आपका mu flinch, यानि flinch में कितना moment आएगा, यह उसकी value है, जानते हैं, mu जो होता है total, वो mu flinch plus mu wave, इन दोनों के equal to को add करते हैं, तो वो value होता है, मतलब mu equal to आपका flinch पर जितना moment आ रहा है, plus wave पर जितना moment आ रहा है, वो आपका total mu होता है, तो देखिए, यहां पर आपको mu wave बनाना है, ठीक है, mu flinch के value आपको पता है, mu की value आपको पता है, तो mu wave को वहीं रखिए, यह जो यहां plus आ रहा है, mu में इधर आके minus करेगा, तो mu minus mu f, ठीक है, mu की value हमें पता है, 400 kNm है, mu f अभी हमने निकाला 337.5 kNm में, तो आपका mu wave की value आ गई, 62.5 kNm, अब हम जानते है, mu wave का जो formula है, ठीक है, ast, यहां से हम पो निकालना है, asw, mu wave का जो formula होता है, steel के case में, यानि की tension zone में, 0.87 into fy into asw into d minus 0.42 into xu, ठीक है, यहां से हम यह value को रखेंगे, और यहां से हम पूरी value को put करके, asw की value हम find करेंगे, ठीक है, तो यहां पे एक चीज़ आता है, आपको xu की value आपको पकानना है, तो हम xu मतलब जानते है, 0.87 into fy into asw, ठीक है, 0.36 into fck into bw, यहां पे ast इसलिए नहीं है, क्योंकि हम asw के लिए xw निकालना है, इसलिए asw हम यहां पे direct put कर देंगे, तो आएए देखते हैं, mu wave equal to आपका हो जाएगा, 0.87 fy की value 415 into asw हमें find करना है, into d की value हमें पता है 550 minus 0.42 into xu की जो यह value है, यह पूरी value हम यहां पे क्या करेंगे, put करेंगे, 0.87 into 415 into asw, upon में 0.36 into, आपकी fck की value है 15 into b, w की value 250 आपको दिया हुआ है, यह को श्टक बंद, अब हम इसको क्या करेंगे, solve करते हैं, देखिए, mu wave की value जो होगा, 62.5 into 10 the power 6 put करेंगे, ठीक है, क्यों 6 किये, 10 the power 6, क्योंकि यो kilo newton meter से हम इसको newton mm में change कर दिया, क्यों, क्योंकि सारी value यहां पे mm में है, फिर इसको हम calcium में put करेंगे, और इस equation को solve करेंगे, आप इसको calcium में put करके, आप इसको solve करिएगा, तो आपको आसानी होगी, ठीक है, फिर यहां से आपकी जो asw की value निकलेगी, तो आपका निकलेगा asw equal to 338.082 mm square में, ठीक है, तो यहां से आपका asw की value आपकी बन चुकी है, तो आप हमको चीह था ast, यानि ast equal to आपका होता है asw plus asf, मतलब asw की value हमने निकाला 338.082 plus asf की value हमने calculate की थी 1869.55, ठीक है, जब इसको हम add करते हैं, तो 2207.632 mm square आ जाता है, तो यह आपका होगे required ast, यानि area of steel, ठीक है, तो यह आपका इस questions का answer, वीडियो आपको थोड़ी से भी help की होई, तो इस वीडियो को like करें, share करें, इस channel को subscribe कर लें, इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद,